और अब ख़बर नरेंद नगर विधान सभा से जहां से कॉंग्रेस के प्रतियाशी ओम गोपाल रावत ने नरेंद नगर दुआधार आगराखाल, फकोट, खाडी, गजा, चाका, लसेर, मरोड, आदी, छेत्रों में जाकर मददाताओं और कायरकरताओं से मिलकर फीडबैक लिया कॉंग्रेस प्रतियाशी ओम गोपाल रावत ने कहा कि नरेंद नगर विधान सभा से उनकी जीत पक्की है प्रदेश में भाजपा की विदाई तय है, कॉंग्रेस सरकार बना रही है जोरान, ओम गोपाल रावत के साथ, वरिष्ट कॉंग्रेसी नेता, जगमोहन सिंग भंडारी, पूर ब्लॉक प्रमुक विरेंद्र कंडारी, जिला पंचेश, अदस्य दयाल सिंग रावत, कुवर सिंग चुहान आदी मौचूद रहे हम लोग पूर्ण रूप से आस्वस्त हैं, क्योंकि ये चुनाव हम नहीं लड़ रहे थे, कॉंग्रेस पाल्टी नहीं लड़ थी, बल्कि जनता स्वयम परवर्तन के लिए लड़ रहे थी मा कुझापुरी का आश्रिवाद लेकर हम लोग निष्टित इस विधानसवा में पर्चम लेराने वादे हैं बिल्कुल असल में वो जनता की नवज को नहीं जानते, उन्हें सिरफ अपना दारू जो उन्होंने बटवाई, जो पैसा बटवाया, जो साडी, जैकेट्स जो उन्होंने बटवाई, उनको वो उस भरोस्य को लेकर कह रहे हैं कि कोई साडी लेकर बोड़ दे देगा, दार कारियों में लगना था, वो सिरफ इनके चन्द चम्चों ने अरू जो उनके ठेकेदार थे, सिरफ वो लोगर उनके बरोस्य के लेकर बोल रहे हैं कि उन्होंने पैसा बाटा तो पैसे से बोट वागे, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, जनता बहुत दुखी थी और वो इन चम्चों से निजात पाना चाहा रही थी और वो उन्होंने करके दिखा दिया अपने भोट के माध्यम से इनको सबक दिखाने का काम पब्लिक नहीं है, जो जनता का रुजान है, मैं 100% ही 1001% कह सकता हूं कि यहां पर भारते जनता पार्टी जा रही है और कॉंग्रेस पार् यह यह जो है दास्तारी को सबके सामने आ जाएगी